नमस्कार वनिल्या हिंदी में आपका स्वागत है मैं हूँ शिकात हो रिया अमेरिका की उप राश्पती कमला हैरिस ने शुकरवार को कुछ देर के लिए अमेरिकी राश्पती बद की जम्मेदारी संभाली वाइट हाउस की तरफ से मिली जानकारी के मताबिक कमला हैरिस के पास कुल एक घंटे पच्चिस मिनट तक राश्पती बद का अधिकार रहा दरसल आपको बता दे कि अमेरिकी राश्पती जो बाइडन शुकरवार को नियमित कॉलन्सकॉपी जाच कराने के लिए वाल्टर रीड नैशनल मिलिटरी मिडिकल सेंटर में भड़ती हुए थे इसी दुरान उन्होंने पचासी मिनट के लिए अपनी शक्तियां और राश्पती कमला हैरिस को ट्रांसफर की थी बता दे कि इलाज के दुरान जो बाइडन को कुछ देर के लिए बेहोश भी किया गया था अमेरिका की 500 साल के इतिहास में अब तक कोई भी महीला राश्पती नहीं बनी है ये आम है कि जब प्रेजिडेंट को अनिस्थीशिया से गुजरना होता है तो अपनी शक्तियां और राश्पती को ट्रांसफर कर देता है इसी कड़ी में अपनी शक्तियों को ट्रांसफर करने के लिए बाइडन ने शुकरवार सुभा अमेरिकी समय के मुताबिक 10 बच कर 10 मिनट पर स्पीकर नैंसी पेलोसी और डेमोक्रिटिक सेनेटर पैट्रिक लिहाय को पत्र भेजा था इसके बाद वो अनिस्थीशा के लिए कए थे वाइट हाउस नेक बयान में कहा कि राश्पती जो बाइडन ने 11 बच कर 35 मिनट पर अपने पद्ध की जिम्मेदारियों को फिर से संभाल लिया था आपको बता दे कि उप्राश्पती बनने के बाद कमला हैरिस कई रेकॉर्ड अपने नाम कर चुकी है वो अमेरिका में उप्राश्पती बनने वाली पहली महिला है पहली दक्षिन एश्याई मूल की शक्स और पहली अश्वेद व्यक्ती है इस खबर में फिलाल इतना ही तमाम अपडेट्स के लिए आप बनी रहें One India हिंदी के साथ